नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं QNTV news. हर खबर पर होगी नजर। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर।
सरकारी कर्मचारियों के हित में बिहार सरकार का बड़ा फैसला। 2016 से लंबित प्रमोशन का रास्ता साफ। बिहार कैबिनेट ने राज्य के चार लाख से अधिक कर्मचारियों अधिकारियों के हित में बड़ा फैसला लिया है। सात साल से लंबित प्रमोशन का रास्ता अब साफ हो चुका है। सरकार ने जो निर्णय लिया है उसके मुताबिक जिस पद पर कर्मी अधिकारी काम करेंगे उस पद का वेतनमान व अन्य सुविधाएं उन्हें मिलेंगी। बता दें कि 2016 से यह मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। बिहार सरकार ने राज्य के सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ा फैसला लिया है। चार लाख से अधिक कर्मियों को अब जल्द प्रमोशन मिलेगा। 2016 से ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। राज्य ब्यूरो पटना। मंत्रिमंडल ने राज्य के सभी प्रोन्नति के योग्य पदाधिकारियों व कर्मचारियों को वेतनमान सुविधाओं समेत प्रोन्नति की सारी सुविधाएं देने का निर्णय किया है। इससे चार लाख से ऊपर सभी राज्य कर्मियों की एक साथ प्रोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। शर्त ये है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार पदों पर प्रोन्नति प्रभावित होगी, पर वे अगर नीचे वाले पद पर आएंगे तो भी उनसे उच्च पदों पर लिए गए वेतनमान को सरकार नहीं वसूलेगी। कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि मंत्रिमंडल ने एसएससी कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि मंत्रिमंडल ने एससी के 16 और एसटी के एक यानी कुल 17 प्रतिशत पदों को फ्रीज करते हुए बचे तिरासी प्रतिशत पदों पर प्रोन्नति करने का निर्णय लिया है। इन तिरासी प्रतिशत पदों पर प्रोन्नति देने में भी यह देखा इन तिरासी प्रतिशत पदों पर प्रोन्नति देने में भी ये देखा जाएगा कि एससी के 16 और एसटी के एक यानी कुल 17 प्रतिशत पदों का कितना प्रतिनिधित्व है। अगर निर्धारित 17 प्रतिशत पदों में उदाहरण के लिए 5 प्रतिशत या 7 प्रतिशत पद भी रहते हैं तो शेष बचे 11 या 10 प्रतिशत पदों को भी फ्रीज रखा जाएगा। अगर निर्धारित 17 प्रतिशत पदों में उदाहरण के लिए 5 प्रतिशत या 7 प्रतिशत पद ही भरते हैं तो शेष बचे 11 या 10 प्रतिशत पदों को भी फ्रीज रखा जाएगा। दरअसल वर्ष 2016 से एससी एसटी के पदों की प्रोन्नति का मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। इस कारण राज्य में सभी स्तर के कर्मचारियों अधिकारियों को उनके ही वेतनमान में अब तक उच्च पदों का चार्ज दिया जाता रहा है। उन्हें उच्च पदों का वेतनमान नहीं मिलता। अब सरकार के इस महत्वपूर्ण निर्णय से जिस पद पर कर्मी अधिकारी काम करेंगे उस पद का वेतनमान व अन्य सुविधाएं उन्हें मिलेंगी। हालांकि डॉक्टर सिद्धार्थ ने बताया कि रोस्टर का बिंदु अभी स्थगित रखा गया है और भविष्य में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद सभी को नियमित प्रोन्नति दी जाएगी। मंत्रिमंडल ने इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में क्षेत्रीय चक्षु संस्थान के विस्तार की योजना को मंजूरी दे दी है। इसके बाद यह संस्थान संपूर्ण उत्तर पूर्व भारत में सरकारी क्षेत्र का सबसे बड़ा चक्षु चिकित्सा संस्थान बन जाएगा। इसमें 12 मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर एवं एक सौ चौवन बेड क्षमता होगी। संस्थान की अपनी रिसर्च विंग होगी एवं 24 घंटा कार्यरत इमरजेंसी होगी।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और बने रहिए QNTV news पर। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल QNTV news को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और यदि आप।